परिचय। रोहन दुखी है। उसके खिलौने वाली बस के दो पहिए निकल गए हैं। अब बस दौड़ नहीं पा रही है। वो उस बस को अपने पापा के पास ले जाता है तथा उसे ठीक करने को कहता है। उसके पापा बस के दोनों पहियों को जोड़ देते हैं तथा बस पहले के तरह ही सही हो जाती है। इस अध्याय में आप पहियों की कहानी के बारे में जानेंगे। आओ सीखें। पहिए के महत्व का वर्णन करना। पहिए की खोज का वर्णन करना। हर जगह पहिए। सड़कों तथा पटरियों पर चलने वाले सभी वाहनों जैसे cycle, scooter, car, bus, truck तथा रेलगाड़ी आदि में पहिए होते हैं। हवाई जहाजों में भी पहिए होते हैं, क्योंकि उड़ान से पहले वे सड़कों पर दौड़ते हैं। पहिए की कहानी। बहुत समय पहले यातायात का कोई साधन नहीं था। मनुष्य पैदल चलकर दूरी तय करते थे। वह सामान को अपनी पीठ पर या अपने घरेलू जानवरों जैसे गधे, भैंसों आदि की पीठ पर लाद कर चलते थे। लेकिन लंबी दूरी होने पर उन्हें ऐसा करने में बहुत परेशानी होती थी। पहिए की कहानी। एक दिन काम करते समय एक आदमी ने लकड़ी के लट्ठे को लुढ़का दिया। उसकी आकृति गोल होने के कारण ही वो आसानी से ऐसा कर पाया था। फिर उसने एक पेड़ के तने को दो गोल भागों में काटा। उसने उन दोनों को जोड़कर एक गाड़ी बनाई। इस प्रकार से पहिए की खोज हुई थी। पहिए का नवीनीकरण। हम लोगों ने लकड़ी के पहिए के समय से लेकर अब तक एक लंबा सफ़र तय किया है। अब हम एक पहिए बनाने के लिए स्टील, लोहा तथा रबर का प्रयोग करते हैं। ये पहिए मज़बूत होते हैं और अधिक समय तक चलते हैं। पहियों ने यातायात को आसान बना दिया है, इसलिए पहिए हमारे दोस्त हैं। आओ खेलें। उस वस्तु पर क्लिक करें जिसमें पहिए नहीं होते हैं। हमने क्या चर्चा की? पहिए आकार में गोल होते हैं। गोलाकार होने के कारण वे आसानी से घूमते हैं। लोगों तथा सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से ले जाने के लिए ही वाहनों में पहियों का प्रयोग किया जाता है।